सब्सक्राइब कीजिए रोजगार समाचार इंडिया चैनल को और घंटी को जरूर दबाएं ताकि सबसे पहले आपको सरकारी भर्तियों, रोजगार समाचार, न्यूज और ताज़ा अपडेट की जानकारी मिल सके।
आप सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि जो ये लोकसभा चुनावों को देखते हुए अब केंद्र सरकार किसानों के कर्ज माफी और किसानों को ब्याज मुक्त लोन देने पे बड़ी घोषणा की है, उसके बारे में देखिए। केंद्र सरकार ने बजट से पहले किसानों के लिए बड़ा ऐलान किया है। केंद्र सरकार ने चार राज्यों में किसानों के लिए छियासठ सौ अस्सी करोड़ रुपए की राहत पैकेज की मंजूरी दी है। आप देखिए, इस राहत पैकेज का लाभ आंध्र प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और कर्नाटक के किसानों को मिलेगा। इसके साथ ही आप देखिए, इस रकम में आंध्र प्रदेश के लिए नौ सौ करोड़ रुपए और गुजरात के लिए एक सौ तीस और महाराष्ट्र के लिए सैंतालीस सौ करोड़ रुपए, कर्नाटक के लिए नौ सौ पचास करोड़ रुपए के राहत की पैकेज को मंजूरी मिल गई है। और इसके साथ ही वे सभी किसान भाई जिन्होंने किसी बैंक से कर्ज लेना चाहिए वो भी इस वीडियो को संपूर्ण देखिए। जिन्होंने कर्ज ले रखा है उसके साथ ही आपको मैं बताऊंगा, छोटे व सीमांत किसानों की आय में कमी की समस्या के निवारण के लिए सरकार खास तौर पे कोशिश कर रही है। कृषि मंत्रालय ने क्षेत्र की समस्याओं को दूर करने के लिए अल्प अवधि व दीर्घकालिक दोनों समाधान प्रदान करने के लिए कई विकल्पों की सिफारिशें की है। तो दोस्तों, हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि पिछले महीने केंद्र सरकार ने कुछ अधिकारियों ने जो सूखा प्रभावित राज्यों का दौरा किया था, तो उसके बाद ये माना जा रहा है कि सरकार जल्दी सूखा प्रभावित राज्यों में किसानों के लिए किसी पैकेज का जल्दी ऐलान कर सकती है। और इसके साथ ही उम्मीद ये भी की जा रही है कि इस बजट में किसानों को राहत दी जाएगी। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक इस बजट में फसल बीमा योजना के लिए केंद्र सरकार फंड बढ़ा सकती है और प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को सरकार पंद्रह हजार करोड़ रुपए दे सकती है। पिछले बजट में सरकार की तरफ से इसके लिए तेरह हजार करोड़ रुपए जारी किए गए थे। और इसके साथ इस वीडियो को देखिए कि जो किसान कर्ज माफी के बारे में हम आपको बताना चाहेंगे। आप देखिए कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के मौजूदा ढांचे में बदलाव किया जा सकता है। स्मॉल और मार्जिनल किसानों को ध्यान में रखते हुए बदलाव किए जा रहे हैं और इस योजना का लाभ मिलेगा जिन्होंने बैंक से लोन नहीं लिया उनको भी। इसके अलावा फसल बीमा योजना के लाभ के दायरे को भी बढ़ाया जा सकता है। सरकार की प्लानिंग है कि उन किसानों को भी नुकसान की भरपाई हो जिन्होंने कर्ज नहीं लिया हो। इसके अलावा बैंकिंग नेटवर्क से बाहर रहे किसानों को भी बीमा योजना का लाभ मिलेगा। और इसके साथ ही आप देख सकते हैं, यहाँ स्पष्ट लिखा है कि कुछ दिन पहले केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने कहा था कि जल्दी देश के किसानों के लिए बड़े राहत पैकेज की घोषणा की जाएगी। इसके साथ ही दोस्तों, हम आपको बताना चाहेंगे कि इस बात का खुलासा है कि पैकेज की जो घोषणा बजट से पहले की जाएगी। सूत्रों के मुताबिक आप देखिए, पैकेज में पंद्रह हजार रुपये सालाना प्रति हेक्टेयर प्रत्यक्ष निवेश समर्थन दिया जा सकता है। इसके अलावा एक लाख रुपए तक ब्याज मुक्त ऋण और फसल बीमा योजना के प्रीमियम में कटौती जैसे बड़े कदम सरकार उठा सकती है। ये घोषणा हो सकती है जल्दी किसानों के हित में। लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस को नज़दीक देखते हुए अब किसानों के हित के लिए केंद्र सरकार बहुत बड़ा कदम उठा सकती है। तो दोस्तों इसी प्रकार जो भी आपके हित में लेटेस्ट जानकारी आई हम उनकी सूचना आप तक सबसे पहले पहुंचाने की कोशिश करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ लाल रंग की सब्सक्राइब और घंटे वाले बटन को ज़रूर दबाइए। धन्यवाद साथियों।